तो टोयोटा ने रिसेंटली अपनी urban cruiser taisor को लॉन्च किया एंड हो सकता है कि आप में से कई लोग इसको बुक करा चुके होंगे एंड डिलीवरीज का वेट कर रहे होंगे। तो खैर जब हम गाड़ी बुक करा लेते हैं एंड डिलीवरी का वेट कर रहे होते हैं तो उस टाइम हमारे दिमाग में काफ़ी चीज़ें चल रही होती हैं एंड उनमें से एक चीज़ होती है कि हम अपनी इस गाड़ी में क्या एसेसरीज लगवाएंगे। तो खैर टोयोटा यहाँ पे अपनी इस taisor में इसके एक्सटीरियर एंड interior के लिए काफ़ी ऑफिशियल एसेसरीज ऑफर कर रही है। एंड आज की इस वीडियो में मैं आपसे इसी toyota taisor में आप क्या ऑफिशियल एसेसरीज फ्रॉम टोयोटा लगवा सकते हैं इसके एक्सटीरियर में या इसके interior में, उससे रिलेटेड सारी डिटेल्स शेयर करने वाला हूं। एंड साथ ही मैं आपको दिखाऊंगा भी कि वो एसेसरीज गाड़ी पे लग करके कैसी दिखाई दे रही है एंड साथ ही उसके लिए आपको कितने पैसे देने पड़ेंगे। तो स्वागत है आप सभी का चैनल पे और इस एक और नए वीडियो में। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैं सबसे पहले बात करूंगा एक्सटीरियर एसेसरीज की। तो यहाँ पे हमको टोयोटा की तरफ से टोटल 15 ऑफिशियल एसेसरीज मिल जाती हैं इसकी taisor के लिए।
तो चलिए फिर जैसा मैंने कहा बात करते हैं इसके एक्सटीरियर एसेसरीज की एंड देखते हैं कि इसमें हमको क्या क्या एक्सटीरियर एसेसरीज मिल जाती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके बॉडी क्लैडिंग की। तो यहाँ पे बॉडी क्लैडिंग में हमको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। तो जो सबसे पहला ऑप्शन है, यहाँ पे हमारे को क्रोम में इसकी साइड मोल्डिंग मिल जाती है। तो कुछ इस तरह की यहाँ पे साइड मोल्डिंग देखने को मिल जा रही है एंड ये हमारे को दोनों तरफ मिल जा रही है। तो साइड मोल्डिंग लगा करके ये क्रोम में है, कुछ इस तरह का लुक आ रहा है। एंड इस क्रोम साइड मोल्डिंग के लिए आपको 2007 यानी कि 2007 रुपीज पे करने पड़ेंगे। बट यहाँ पे थोड़ा सस्ता जुगाड़ भी है, जैसे मैंने कहा कि दो ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो अगर आप चाहो तो इस क्रोम साइड मोल्डिंग की जगह आप रेड साइड मोल्डिंग भी लगवा सकते हो एंड उसका जो लुक है कुछ इस तरह का आएगा। तो अगर आप चाहो तो ये रेड साइड मोल्डिंग भी लगवा सकते हो एंड इसके लिए आपको 1523 यानी कि 1523 रुपीज पे करने पड़ेंगे। तो ये तो हो गई बात बॉडी क्लैडिंग की। अब बढ़ते हैं अपनी अगली एसेसरीज की तरफ, वो है इसके हेडलैम्प गार्निश को लेकर के। तो अगर आप चाहो तो इसमें हेडलैम्प गार्निश भी लगवा सकते हो। तो देखिए बिना हेडलैम्प गार्निश के इसका जो हेडलैम्प है कुछ इस तरह से दिख रहा है, बट अगर वहीं अगर आप इस पर अगर हेडलैम्प गार्निश लगवाते हो तो कुछ इस तरह का लुक मिल जाएगा। एंड इसके लिए आपको 640 यानी कि 640 रुपीज बस पे करने पड़ेंगे इस हेडलैम्प गार्निश के लिए। अब लिस्ट में जो हमारी अगली एसेसरीज है वो इसके ORVMs को लेकर के है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो बॉडी कलर ORVM हमको टॉप पे दिखाई दे रहा है, तो थोड़ा सा एकदम सिंपल सा एकदम उस जैसा ही लग रहा है। तो अगर आप चाहो तो इसको थोड़ा सा चेंज और डिस्टिंक्ट कर सकते हो। तो उसमें भी यहाँ पे हमारे को दो ऑप्शन दिए जा रहे हैं। तो सबसे पहले इसमें हमको ORVM cover मिल जाता है। तो कुछ इस तरह के ORVM covers यहाँ पे हमारे को मिल रहे हैं। कार्बन फाइबर जैसा फिनिश आ रहा है यहाँ पर पे ब्लैक ब्लैक सा, और ये काफी अच्छा भी लग रहा है। बट इस ORVM cover के लिए आपको काफी अच्छे पैसे खर्च करने पड़ेंगे। तो इसकी जो प्राइस है वो 2382 यानी कि 2382 रुपीज है। बट आप निराश ना होइए, यहाँ पे टोयोटा ने सभी का ख्याल रखा है। तो इस ORVM cover की जगह अगर आप चाहो तो ORVM garnish करवा सकते हो काफी सस्ते में। तो अभी तो देख लीजिए आप कवर में कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। अगर यहीं पे मैं इसको गार्निश में दिखाऊं आपको, कुछ इस तरह का यहाँ पे हमारे को ORVM garnish देखने को मिल रहा है। थोड़ा ध्यान से देखने के लिए आप देख लो। अभी ये सिंपल ORVMs हमारे कुछ ऐसे हैं, अगर आप ORVM garnish लगवाते हो तो हल्का सा ये गार्निश आ जाता है। एंड इसकी प्राइस भी काफी कम है, मात्र दो सौ चौंतीस रुपए यानी कि टू हंड्रेड फोर रुपीज में आपको ये गार्निश मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से काफी अच्छी डील है, इतने से ही थोड़ा सा आरवीएम का लुक बढ़ जा रहा है। तो चलिए फिर अब बढ़ते हैं अपनी अगली एसेसरीज की तरफ। तो जो हमारी अगली एसेसरीज है इसके एक्सटीरियर की, वो है इसके फ्रंट के स्पॉइलर। तो अगर आप चाहो तो इसके फ्रंट में आप अंडर स्पॉइलर लगवा सकते हो एंड फ्रंट स्पॉइलर लगवाने के बाद कुछ इस तरह का लुक आ रहा है। एंड इसके लिए आपको सोलह सौ सतासी यानी कि one thousand six hundred and eighty seven rupees pay करने पड़ेंगे। एंड जैसा कि अभी आपने फ्रंट स्पॉइलर देख लिया, तो अगली एसेसरीज है वो है इसका रियर स्पॉइलर। तो कुछ इस तरह का हमारे को इसका रियर प्रोफाइल मिल जाता है एकदम सिंपल। तो अगर आप चाहो तो इसके रियर में भी आप अंडर स्पॉइलर लगवा सकते हो एंड उसको लगवाने के बाद वो कुछ इस तरह का दिखेगा एंड इसको लगवाने के बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा। एंड इसके लिए आपको दो हज़ार सात यानी कि टू थाउजेंड सेवन रुपीज पे करने पड़ेंगे। तो फ्रंट एंड रियर स्पॉइलर अगर दोनों ऐड कर ले तो लगभग आपको twenty seven hundred रुपीज पे करने पड़ेंगे। तो चलिए फिर अब बढ़ते हैं लिस्ट की अपनी अगली एसेसरीज की तरफ। मेरे हिसाब से ये काफी इंपॉर्टेंट एसेसरीज है। अगर आप शोरूम से कुछ भी और लगवाओ मत लगवाओ, ये एसेसरीज तो डेफिनेटली लगवा लेना उसको निकालने से पहले। एंड वो है हमारे मड फ्लैप सेट। तो ये मड फ्लैप सेट आप जरूर लगवा लेना अपनी गाड़ी में, क्योंकि ये काफी काम की चीज है। एंड यहाँ पे टोयोटा इसके लिए पाँच सौ सात रुपए चार्ज कर रही है। तो जो हमारी अगली एसेसरीज है वो है इसके डोर वाइजर। तो यहाँ पे डोर वाइजर में भी दो ऑप्शन दिए जा रहे हैं। तो जो हमारा पहला है वो है प्रीमियम। तो अगर आप प्रीमियम डोर वाइजर कुछ इस तरह का लगवा ले रहे हो तो ब्लैक एंड उसके ऊपर कुछ क्रोम फिनिश देखने को मिल जा रहा है। एंड इसके लिए आपको अट्ठारह सौ इक्यावन यानी कि one thousand eight hundred and fifty one rupees pay करने पड़ेंगे। बट अगर आपका बजट कंस्ट्रेंट है, इतना नहीं खर्चा कर सकते, तो थोड़े कम में आपको सिंपल डोर वाइजर मिल जा रहे हैं। तो यहाँ पे ये एकदम सिंपल डोर वाइजर से हो गए, ऊपर से थोड़ा सा क्रोम का फिनिश जैसा लुक नहीं आ रहा है। एंड इसके लिए आपको तेरह सौ छाछठ यानी कि one thousand three hundred sixty six rupees pay करने पड़ेंगे। एंड उसका लुक कुछ ऐसा आ रहा है। बट पर्सनली मेरे को जो इसका प्रीमियम डोर वाइजर है वो लगवाना ज्यादा वैल्यू फॉर मनी लग रहा है, बिकॉज ऑलमोस्ट इनके प्राइस में कोई ज्यादा डिफरेंस तो नहीं है, बट स्टिल इसका जो लुक है वो थोड़ा अलग सा है और अच्छा लगेगा। तो अब चलिए बढ़ते हैं अपने लिस्ट की अगली एसेसरीज की तरफ एंड वो है साइड अंडर बॉडी स्पॉइलर। तो हमने फ्रंट एंड रियर के अंडर बॉडी स्पॉइलर तो देख ही लिए थे, अब है बारी साइड अंडर बॉडी स्पॉइलर की। तो सेम उसी पैटर्न में यहाँ पे हमारे को साइड बॉडी स्पॉइलर भी मिल जाते हैं एंड इसके लिए आपको चौबीस सौ इक्यानवे यानी कि two thousand four hundred and ninety one rupees pay करने पड़ेंगे। एंड इस साइड बॉडी स्पॉइलर का लुक कुछ इस तरह से निकल करके आता है। तो चलिए फिर बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी अगली एसेसरीज की तरफ एंड वो है rear bumper corner garnish. And इस रियर बम्पर कॉर्नर गार्निश में भी हमारे को टोटल दो ऑप्शन मिल जाते हैं। तो ये हमारा पहला ऑप्शन है। तो ये जो रियर बम्पर कॉर्नर गार्निश है ये हमारे को ब्लैक रेजिन एंड रेड के कॉम्बिनेशन में मिल जाता है एंड इसके लिए आपको five hundred and eighty five rupees pay करने पड़ेंगे। बट अगर आप चाहो तो ये जो ब्लैक है इसको आप थोड़ा ग्लॉसी फिनिश में भी ले सकते हो एंड वो कुछ इस तरह का होकर के आएगा एंड इसके लिए आपको छह सौ नौ रुपए पे करने पड़ेंगे। तो मार्जिनली चौबीस रुपए का डिफरेंस है, बट उसकी वजह से ये जो हमारे को थोड़ा सा ग्लॉसी फिनिश मिल जाता है इसके ब्लैक में। तो अगर आप रियर बम्पर कॉर्नर गार्निश लगाने की सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से आपको इस ब्लैक ग्लॉस वाले के साथ जाना चाहिए, सिर्फ चौबीस रुपए और एक्स्ट्रा लगेंगे आपके। तो चलिए फिर बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी अगली एसेसरीज की तरफ एंड वो है इसके रूफ एंड स्पॉइलर। तो अगर आप चाहो तो ये रूफ एंड स्पॉइलर एक्सटेंडर लगवा सकते हो।
ब्लैक ग्लॉस प्लस रेड में एंड इसके लिए आपको आठ सौ बयासी यानी कि eight hundred and eighty two rupees pay करने पड़ेंगे। तो चलिए फिर बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी अगली और आखिरी एसेसरीज की तरफ एंड ये है व्हील आर्क गार्निश। तो अगर आप चाहो तो अपने व्हील आर्चेस के ऊपर भी ये गार्निश करवा सकते हो एंड इसके लिए आपको सात सौ अट्ठारह रुपये पे करने पड़ेंगे एंड ये सात सौ अट्ठारह रुपये में आपको फ्रंट एंड रियर बेसिकली चारों तरफ ये गार्निश देखने को मिल जाएगा।
तो ये तो बात हो गई इसके ऑफिशियल एक्सटीरियर एसेसरीज की। तो चलिए फिर अब बढ़ते हैं इसकी ऑफिशियल interior accessories की तरफ कि हमारे को टोयोटा की तरफ से इसमें क्या-क्या मिल जाता है। बट उस interior accessories पे बढ़ने से पहले मैं कुछ ऐसे लिस्ट ऑफ एसेसरीज के बारे में बात करूंगा जो यहाँ पे टोयोटा की तरफ से तो नहीं मिलेगी, बट हर गाड़ी में वो एसेसरीज होनी चाहिए। तो उसमें सबसे पहले चीज़ आती है डैश कैम। तो जैसे कि मैं खुद अपनी गाड़ी में डैश कैम यूज़ करता हूँ और ऑलमोस्ट मैं हर किसी को बोलता हूँ कि वो अपनी गाड़ी में डैश कैम लगवाएं। तो पर्सनली मैं जो डैश कैम यूज़ करता हूँ वो डी डी पी आई का यूज़ करता हूँ मिनी थ्री एंड उसके अलावा अगर आप चाहो तो कोई भी डी डी पी आई का डैश कैम यूज़ कर सकते हो। तो जो डैश कैम मैं यूज़ करता हूँ उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहो तो वो सीधे अमेजन से ले सकते हो या फिर कोई भी डैश कैम जो भी आपके बजट को सूट करे वो आप डेफिनेटली अपनी गाड़ी में लगवा लेना। जो दूसरी Must-Have Accessories है मेरे हिसाब से वो है Car Dustbin, यानी कि आपको एक छोटा सा डस्टबिन मिल जाएगा जो आप अपने जहाँ पे बॉटल होल्डर होता है वहाँ पे आप डाल सकते हो, रख सकते हो उसको। तो जब भी हम गाड़ी में कभी खाते हैं कुछ भी छोटा मोटा कूड़ा हो गया, कागज हो गया, टोल की पर्ची हो गई, यानी मतलब कुछ भी ऐसा हो गया, आपने चॉकलेट के लिए, मतलब anything you just name it, उस तरह के छोटे मोटे चीज़ों को आप सड़क पे तुरंत ना फेंको, आप अपने उस छोटे से डस्टबिन में डालो एंड बाद में उस डस्टबिन को जा करके किसी बड़े डस्टबिन में आप खाली कर दो। तो इससे क्या होगा कि हम कचरा कम फैलाएंगे, हमारी गाड़ी में भी कचरा कम होगा और सड़कों पर भी कचरा कम होगा। तो पर्सनली मैं खुद अपनी गाड़ी में डस्टबिन रखता हूँ और उसको यूज़ करता हूँ एंड मैं पर्सनली उस डस्टबिन को पाँच साल से यूज़ कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप चाहो तो कोई भी डस्टबिन अपनी सुटेबिलिटी के हिसाब से आप मंगवा लो। अब जो लिस्ट में तीसरी चीज़ है वो है Micro Fibre Cloth. तो आप अपनी गाड़ी को डेफिनेटली साफ करोगे चाहे अंदर से या बाहर से, तो उसको आप हमेशा Micro Fibre Cloth से ही साफ करना। तो उससे क्या होता है कि हमारी गाड़ी में स्क्रैचेस नहीं आते। मैं आपको उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप वहां से जा करके Micro Fibre Cloth भी मंगवा लेना। एंड लिस्ट में जो अगली Must-Have Accessories है वो है टायर इन्फ्लेटर। तो मेरे हिसाब से हर एक गाड़ी में टायर इन्फ्लेटर होना चाहिए। तो अब हर गाड़ी ट्यूबलेस आ रही है, हो सकता है आपकी गाड़ी कभी पंचर हो जाए, आप कहीं जाओ पंचर हो जाए, या फिर आप ना चला रहे हो, घर में कोई फीमेल हो वो गाड़ी चला रही हो और अगर वो कहीं गाड़ी लेके गई और गाड़ी पंचर हो जाए, रास्ते में अगर गाड़ी में हवा कम हो जाए तो उनको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। तो इस टायर इन्फ्लेटर की मदद से आप इमीडिएटली वहीं पे गाड़ी में हवा भर सकते हो। अधिक से अधिक पाँच से सात मिनट लगेगा, मैक्स टू मैक्स दस मिनट लग जाएगा, और उतनी हवा भर करके आप किसी भी नियरेस्ट पंचर शॉप पे अपनी गाड़ी को पहुंचा सकते हो। एंड इस टायर इन्फ्लेटर की मदद से आप अपने साथ साथ सड़क में भी किसी की मदद कर सकते हो, अगर कोई और फंसा हुआ है तो उसकी भी आप मदद कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से हर एक गाड़ी में टायर इन्फ्लेटर भी जरूर होना चाहिए। बाकी मैं जो टायर इन्फ्लेटर यूज करता हूं मैं उससे काफी खुश हूं, मैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वैसे तो एक कार एसेसरीज की लिस्ट मेरी काफी लंबी हो सकती है, बट यहाँ पे मैं सिर्फ उन्हीं Must-Have के बारे में बात कर रहा था जो कि मुझे, जो पर्सनली मुझे लगता है कि हर एक गाड़ी में होना चाहिए एंड मैंने खुद उनको अपनी गाड़ी में रखा हुआ है। तो चलिए फिर अब वापस आते हैं अपने मेन टॉपिक पे एंड देखते हैं कि टोयोटा की तरफ से हमारे को इस taisor में क्या ऑफिशियल interior accessories मिल जाती हैं।
तो हमारे इस interior accessories में सबसे पहले यहाँ पे Toyota interior styling kit offer कर रही है पाँच हज़ार आठ सौ इक्यावन रुपये में, यानी कि five thousand eight hundred and fifty one rupees में। एंड इस interior स्टाइलिंग किट में यहाँ पे हमारे को इसके डोर्स हो गए, सामने एसी पैनल के नीचे आप देख सकते हैं, या फिर इवन यहाँ पे एसी वेंट्स के नीचे आप देख सकते हैं, कुछ कार्बन फिनिश का फाइबर ऐसा कुछ देखने को मिल जाता है। हमारे लिस्ट में जो अगली एसेसरीज है वो है पडल लैम्प। तो यहाँ पे हमारे को टोयोटा की तरफ से पडल लैम्प मिल जाता है। जैसे आप दरवाजा खोलेंगे नीचे टोयोटा का लोगो बना हुआ आ जाएगा एंड इसके लिए आपको तेरह सौ चार यानी कि one thousand three hundred and four rupees pay करने पड़ेंगे। अब जो हमारी अगली एसेसरीज है वो है स्पीकर्स को लेकर के। तो यहाँ पे टोयोटा दो तरह के स्पीकर ऑफर कर रही है, एक बेसिक एंड एक प्रीमियम। तो जो बेसिक है वो पायनियर का है एंड इसके लिए आपको सत्रह सौ बासठ यानी कि one thousand seven hundred and sixty two rupees pay करने पड़ेंगे। एंड वहीं अगर आप इसके प्रीमियम स्पीकर को लेते हैं तो ये हमको कुछ इस तरह का इसका प्रीमियम स्पीकर मिल जाता है एंड इसके लिए three thousand four hundred and seventy four rupees pay करने पड़ेंगे। अब लिस्ट में हमारी अगली एसेसरीज है बूट पैड। तो मेरे हिसाब से ये भी Must-Have Accessories है, तो ये भी आप डेफिनेटली ले लेना। एंड इसके लिए आपको सोलह सौ इकहत्तर रुपए यानी कि one thousand six hundred and seventy one rupees pay करने पड़ेंगे। एंड जो ये प्राइस है ये भी काफी रीजनेबल है, मार्केट में भी ये आपको अट्ठारह सौ से दो हजार रुपए तक का ही पड़ेगा। तो यहाँ पे टोयोटा लगभग सोलह सौ सत्रह सौ रुपए चार्ज कर रही है, तो ये काफी रीजनेबल प्राइस है। अब जो लिस्ट में हमारी अगली एसेसरीज है वो है डोर सिल गार्ड। तो यहाँ पे हमारे को कुछ इस तरह का मेटल का सिल गार्ड देखने को मिल जाता है एंड इसके लिए आपको सोलह सौ इकहत्तर यानी कि one thousand six hundred and seventy one rupees pay करने पड़ेंगे। एम लिस्ट में हमारी अगली और आखिरी एसेसरीज है वो है सीट कवर। तो यहाँ पे टोयोटा टोटल छह तरह के सीट कवर्स ऑफर कर रही है विद डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस। तो अगर मैं आपको एक एक करके दिखाते जाऊं तो ये इसका डिजाइन वन है, दो कलर के कॉम्बिनेशन के साथ आपको ये मिल जा रहा है with side airbag and इसके लिए आपको सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड एंड नाइनटी यानी कि सात हजार आठ सौ नब्बे रुपए पे करने पड़ेंगे। ये सेम कलर कॉम्बिनेशन में डिजाइन टू है, इसके लिए आपको seven thousand seven hundred and seventy three rupees pay करने पड़ेंगे। ये आपका डिजाइन थ्री हो जाता है एंड इसके लिए आपको seven thousand six hundred and fifty five rupees pay करने पड़ेंगे। ये आपका डिजाइन फोर हो जाता है एंड इसके लिए आपको seven thousand eight hundred and forty three rupees pay करने पड़ेंगे। और ये हमारा फिफ्थ डिजाइन है एंड इसके लिए आपको seven thousand eighty five rupees pay करने पड़ेंगे। एंड ये हमारा सिक्स्थ डिजाइन है एंड इसके लिए आपको seven thousand one hundred and one rupees pay करने पड़ेंगे। तो इन सारे सीट डिजाइन में से आपको कौन सा वाला सीट डिजाइन सबसे ज्यादा अच्छा लगा आप वो मुझे कमेंट करके जरूर बताना।
तो ये थी official list of accessories with prices from Toyota जो आप उसकी taisor में लगवा सकते हो। बाकी अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब the channel. फिर मिलेंगे आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।